भगवान शिव, जिनकी अनंत शक्ति का मुकाबला कोई नहीं कर सकता, सभी पुराणों में उनकी अथाह शक्ति और उनके अवतारों के रहस्य के बारे में बताया गया है। लेकिन जिस तरह भविष्य पुराण में भगवान विष्णु के नौ अवतार और आने वाले कल्कि अवतार के बारे में बताया गया है, उसी तरह इसमें भगवान शिव के आने वाले अवतारों के बारे में नहीं बताया गया। इसीलिए किसी को भी यह नहीं पता चलता कि उनका अगला अवतार धरती पर कब अवतरित होगा। भगवान विष्णु के कल्कि अवतार के बारे में संपूर्ण जानकारी हमने अपने पिछले वीडियो में दी हुई है। वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज हम आपको इसी सवाल का जवाब देने वाले हैं कि भगवान शिव सृष्टि पर कब अवतरित होंगे। साथ ही हम आपको उनके अवतारों और स्वरूपों के बारे में भी बताने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कंचन और आप देख रहे हो local journey YouTube channel. लिंग पुराण में भगवान शिव के 28 अवतारों के बारे में बताया गया है, पर उसमें सभी नामों का जिक्र नहीं मिलता है। तो वहीं शिव पुराण में भगवान शिव के 19 अवतारों का वर्णन मिलता है। अगर हम पुराणों के साथ साथ वेदों का भी अध्ययन करें तो हमें पता चलेगा कि भगवान शिव अनंत निराकार हैं, जिनका कोई रूप नहीं है। शंकर भगवान को उनका भौतिक रूप माना जाता है, जिन्हें खास कार्य के लिए तीन आयामी सृष्टि में आना पड़ता है। लेकिन भगवान विष्णु के विपरीत भगवान शिव के ये अवतार स्थायी हैं, यानी समय समय पर ये अवतार इस तीन आयामी सृष्टि में आते रहते हैं। जिस तरह नंदी अवतार भगवान शंकर के साथ ही दिखाई देते हैं, वैसे ही वीरभद्र उनके रुद्र अवतार हैं, जो समय समय पर उनका कार्य करते हैं। परशुराम और हनुमान जी तो अब भी इस धरती लोक पर विराजमान हैं। इसी के साथ उनके भविष्य में आने के संकेत कई पुराणों में मिल जाएंगे। अगर हम पुराणों का अध्ययन करेंगे तो पाएंगे कि ब्रह्मा के एक दिन को एक कल्प कहा जाता है, जिसमें भगवान शिव अंत में आते हैं और विनाश करते हैं। यही उनका कार्य है, क्योंकि उसी के बाद दोबारा सर्जन हो पाता है। हमारा कलयुग भी चार लाख बत्तीस हजार साल का है, जिनमें से पाँच हजार साल बीत चुके हैं। भगवान विष्णु का कल्कि अवतार इस युग के अंत में जन्म लेगा और बुराई का अंत करेगा। उस समय पर भगवान शिव और हनुमान जी सबके सामने आएंगे, क्योंकि वे अमर हैं। भविष्य पुराण और ब्रह्मा पुराण के अनुसार ये चार युग यानी एक महायुग खत्म होते हैं तो हर भौतिक और अमर वस्तु नष्ट हो जाते हैं और यह सब भगवान शिव के कारण ही होते हैं। हर पुराण में ही यह बताया गया है कि प्रलय भगवान शिव का ही एक रूप है, जिसमें अथाह शक्ति होती है, उससे कोई नहीं बच पाता। इस तरह कलयुग के अंत में भगवान शिव प्रलय लाएंगे, जिसमें सभी भौतिक वस्तु नष्ट हो जाएगी। परशुराम और हनुमान जी भी इस प्रलय में अपना देह त्याग करेंगे और दोबारा भगवान शिव में ही विलीन हो जाएंगे।
इस प्रलय में सिर्फ वही रहेगा जो अपने ज्ञान से भगवान शिव को महसूस करेंगे। इसके बाद फिर से सतयुग की शुरुआत होगी और सबको भगवान शिव की प्रलयकारी शक्तियों का पता चलेगा। उसके बाद सृष्टि का नया सृजन होगा और भगवान विष्णु का कार्य शुरू होगा। ब्रह्मा जी द्वारा नई सृष्टि का निर्माण होगा और भगवान विष्णु उसको नई दिशा देंगे। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। अगर आप पहली बार Local Journey चैनल का वीडियो देख रहे हो तो लाल सब्सक्राइब बटन को दबाकर हमसे ज़रूर जुड़ें। Thanks for watching. मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।